एक ऐसी गाईका है जो देश में विदेश में यहां तक कि मेरे इंचीनिरिंग कॉलेज में जब मैंने एक बार बात की मैंने का मैं संगीता जी के साथ मैं शो करने जा रहे हूँ मुझे पता नहीं था कि वहाँ 256 लोगों के ऐसे 10-12 गुरुप बने 1964 का कॉलेज है वहाँ बुजूर्गों से लेके हमारे और हमारे यंग एकदम नए बच्चों तक सभी हैं हर कोई संगीता मेलेकर के नाम पे खुश हो गया था क्योंकि एक ऐसी गाईका है जब यह मंच पर खड़ी होती है हर कोई खुश हो जाता है देशो के देशो कहीं और मुझे पता है इन में से कई सारों की नजरे ना बहुत दिर से उनको ही खोज रही थी तो देखो जब अच्छे गाईक को बुलाते हैं तो उनको बुलाने के लिए आपको पता है कैसे बुलाया जाता है आप समझते हैं बहुत समझदार है मैं मन्च से बहतरी नगाईका को बुलाना चाहती हूँ संगीता मेलेकर जी पधारे मेरे नैना साबन भादो फिर भी मेरा मन प्यासा मेरे नैना साबन भादो फिर भी मेरा मन प्यासा फिर भी मेरा मन प्यासा बात पुरानी है एक कहानी है ओ बात पुरानी है अब सोचों तुम्हें याद नहीं है अब सोचों नहीं भूले अब सोचों तुम्हें याद नहीं है अब सोचों नहीं भूले वासावन के जूले रुत आए रुत जाए देकर छोटां के दिलासा निर भी मेरा आगन प्यासा अब मेरे आए और नहीं है बर्सों भी इत गए हमको मिले बिछने विजुरी बन कर गगन पे चम की बीती समय की रिखा मेरे तुम खोदी को तडप तडप के इस बिरहन को आया चे जरा सा फिर भी मेरा मन प्यासा मेरे नैना सावन पादो फिर भी मेरा मन प्यासा फिर भी मेरा मन प्यासा संगीत जी बता है आप ना कृष्णी की बांसुरी सी भज रही थी और हमको ऐसा लग रहा था हम बस यहीं बैठे रहें झाल यहीं बांसुरी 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 तार भी मेरा आप रहें झाल झाल